हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने legal चैनल में। मैं आज की इस video में दोस्तों आपको एक लेटेस्ट निर्णय बताने वाला हूं। यह निर्णय अभी कुछ ही दिन पहले 17 फरवरी 2022 को पास किया गया है। और दोस्तों ऐसे कोई भी लोग जिनका मेंटेनेंस का केस चल रहा है या उन पर मेंटेनेंस बांध दिया गया है या उनकी वाइफ ने एक पिटीशन डाली हुई है मेंटेनेंस को बढ़वाने के लिए या उनकी वाइफ ने पिटीशन डाली हुई है रिकवरी के लिए, तो ऐसे सभी लोगों के लिए आज का video बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। यहाँ पर दोस्तों एक कानून को पूरी तरह से क्लियर किया गया है जिसको लेकर के लोगों के मन में अभी भी डाउट्स है और कोई क्लियर आंसर नहीं मिलता है। तो ऐसे वीडियोज आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ऐसे जजमेंट जिनसे कि क्लैरिटी आती है, जिनसे कि पता चलता है कि चीजें कैसे होंगी और आप भी ये गलती ना करें। दोस्तों अगर आप एक नया केस डालते हैं तो उसमें पैसा भी लगता है और टाइम भी लगता है और साथ ही साथ कुछ हद तक आपकी हैरेसमेंट भी होती है। और अगर वो केस आपका खारिज हो जाए तो ऐसे केस में फिर आपकी सारी मेहनत भी वेस्ट हो जाती है। तो कुछ भी स्टेप अगर आप लेते हैं तो उससे पहले सही कानून आपको पता होना चाहिए। ऐसा ही दोस्तों आज के इस video में मैं आपको एक कानून बताने वाला हूं जिसकी जानकारी होना हर उस व्यक्ति के लिए बहुत ही जरूरी है जिसका भी मेंटेनेंस का केस चल रहा है। दोस्तों इस video में आगे बढ़ने से पहले आपसे कहना चाहूंगा कि आपने अभी तक भी हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें ताकि फ्यूचर में जब भी मैं इस प्रकार की वीडियोज आप लोगों के लिए लेके आऊं उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों पूरे मामले को समझते हैं। 2001 में दोनों पक्षकारों की शादी हुई थी। शादी के कुछ समय के बाद डिस्प्यूट हो गया और जो पत्नी थी उसने DV एक्ट के अंतर्गत मेंटेनेंस के लिए एक केस डाल दिया। कोर्ट ने एक हजार रुपये पर मंथ के हिसाब से उसको मेंटेनेंस भी ग्रांट कर दिया। इसके बाद पत्नी ने 127 CrPC की एक पिटीशन फाइल करी और यह बताया कि परिस्थितियां चेंज हो गई हैं, उसका मेंटेनेंस बहुत कम है, उसे बढ़ाया जाना चाहिए। कोर्ट ने उसकी उस पिटीशन को एक्सेप्ट कर लिया और उसका जो मेंटेनेंस था वो 1000 से बढ़ाकर 5000 कर दिया गया from the date of order. अब हस्बैंड ने इसके विरुद्ध एक क्रिमिनल रिवीजन पिटीशन फाइल करी अंडर सेक्शन 397 ऑफ CrPC, लेकिन उसकी ये पिटीशन खारिज कर दी गई और जो मेंटेनेंस था वो जो 1000 से 5000 कर दिया गया था उसको 5000 ही रखा गया। अब दोस्तों जो पति था वो आया हाई कोर्ट में। अब दोस्तों जो पति के काउंसिल थे उन्होंने पूरा मामला कोर्ट के समक्ष रखा। अब कोर्ट ने सारी चीजों को देखा, रूल्स को देखा और ये कहा कि यदि एक व्यक्ति DV एक्ट के अंतर्गत आ गया है तो फिर वो 127 CrPC में नहीं जा सकता और ये जो ऑर्डर हुआ है ये विदाउट ज्यूरिसडिक्शन हुआ है। अब दोस्तों यहां पर अगर हम 127 CrPC को पढ़े, 127 CrPC को, तो वो ये कहता है कि यदि किसी को 125 CrPC में कोई मेंटेनेंस ग्रांट हुआ है और अभी परिस्थितियां चेंज हो गई हैं तो वो 127 CrPC में जाके उसमें अमेंडमेंट के लिए एक पिटीशन दे सकता है। लेकिन कंडीशन क्या है, 125 CrPC में मेंटेनेंस ग्रांट हुआ हो, लेकिन यहां पर पत्नी को जो मेंटेनेंस ग्रांट हुआ था वो DV एक्ट में हुआ था, ना कि 125 CrPC में। तो इसलिए कोर्ट ने माना कि जब आपने आपको 125 CrPC के अंतर्गत मेंटेनेंस ग्रांट हुआ ही नहीं तो आप अकॉर्डिंग टू द डेफिनेशन आप 127 CrPC को भी यूज नहीं कर सकते। And both orders was without jurisdiction and a nullity in law. और हस्बैंड की जो क्रिमिनल पिटीशन थी इसको अलाउ कर दिया गया और दोनों ऑर्डर यानी कि ट्रायल कोर्ट का ऑर्डर और सेशन कोर्ट का ऑर्डर दोनों ही क्वैश कर दिए गए।
तो दोस्तों यानी कुल मिलाकर के इस पूरे वीडियो से हमको ये सीखने को मिलता है, जजमेंट से सीखने को मिलता है कि यदि आपकी पत्नी का DV एक्ट के अंतर्गत मेंटेनेंस बन गया है तो वो अपने मेंटेनेंस को बढ़वाने के लिए 127 CrPC का यूज नहीं कर सकती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट है दोस्तों, और आप लोगों की हेल्प के लिए जजमेंट का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां जाकर के आप इस जजमेंट को पढ़ सकते हैं, कॉपी और डाउनलोड कर सकते हैं। परिस्थितियां सेम होने पर अपने मामले में यूज करके इसका लाभ भी उठा सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नई legal जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.